ओके, तो मार्केट्स में ऑप्शंस ट्रेडर के बीच जनरली ऑप्शंस ट्रेडर में दो पक्ष है, एक है बायर एक है सेलर। दोनों में ही टसल जारी रहता है, कभी कोई प्रॉफिट करता है कभी कोई नुकसान करता है। बट अल्टीमेट विनर कौन होता है? अल्टीमेट विनर देखा जाए तो ऑप्शन सेलर ही होता है, ठीक है। और आई थिंक इतने सारे लोग ने बोला है तो हर कोई मानता है कि ऑप्शन सेलर ही पैसा बनाता है, इवन ऑप्शन बायर भी मानता है, फिर बाइंग क्यों करता है पता नहीं। ऐसा है कि बाइंग करने के पीछे का मकसद वो भीतर का लालच होता है एंड वह अनडिसिप्लिन दिखाता है आपका ट्रेडिंग स्टाइल का, जिसकी वजह से आप बाइंग करते हैं। और साथ ही साथ जाहिर सी बात है ऑप्शन सेलिंग में आपको मार्जिन लगता है और आपके पास अगर पैसे नहीं है तो आप ऑप्शन बाइंग करते हैं। तो या तो ऑप्शंस जो बाइंग करते हैं उनको बाइंग करना नहीं चाहिए, भले कमती पैसा है वो आपको सेफ रखना चाहिए, क्यों उसको बाइंग करके नष्ट करना जब आपको पता है कि हम अल्टीमेट विनर नहीं बनेंगे। फिर भी शौक बड़ी चीज़ है एंड, uh, लोग को ट्रेडिंग करनी है किसी भी हालत में एंड, uh, इवन खूब सारी ट्रेडिंग करनी है। और जब लॉस हो जाए, अगर मान लीजिए आपने टेन रुपीज़ का कॉल ऑप्शन बाई किया था, उसकी प्रीमियम एट रुपीज़ हो चुकी है, फाइव रुपीज़ हो चुकी है, लॉस हो रही है, कम से कम फाइव रुपीज़ तो आप, आ, बचा लो। बट ऐसा होता नहीं है, क्योंकि आपने टेन रुपीज़ में कॉल ऑप्शन बाई किया है और आप ये सोच रहे थे कि निफ्टी ऊपर जाएगी एंड निफ्टी का आपने कॉल ऑप्शन बाई किया है, तो अगर निफ्टी उसी जगह पर रह के नीचे चली गई तो आपका ईगो हर्ट हो जाता है और सोचते हैं कि छोड़ ना यार, टेन रुपीज़ ही तो जा रहा है, ठीक है चला जाएगा, क्या पता घूम के फिर से निफ्टी ऊपर चला गया तो हमें फ़ायदा भी हो सकता है। तो आप वो काम नहीं करते हैं। तो यही कारण है कि एक तो पैसा कम है ऑप्शंस बायर जो करते हैं, एंड दूसरी बात है कि लालच काफ़ी ज़्यादा है, तो इसका रिवॉर्ड तो मिलना ही चाहिए और वही मिलता है ऑप्शंस बायर को। एंड ये सुनने में थोड़ा सा लग रहा होगा कि क्या सर बोल रहे हैं, बट ऐसा ही है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शंस बायर को आप समझा समझा के थक जाओ, वो ऑप्शंस बाइंग करना नहीं छोड़ेंगे जब तक उनका पैसा साफ ना हो जाए। एंड इवर इतने ढीठ लोग होते हैं कि पैसा साफ भी हो जाए तो फिर जब पैसा आएगा ना तो वही काम करेंगे, ठीक है। क्योंकि मैंने एक चीज़ देखा है कि अगर ट्रेडिंग में कोई एक बार आ गया, भले वो नुकसान किया है, वह ताउम्र मार्केट में बना रहेगा, या अगर पैसा नहीं है तो भी मार्केट को ज़रूर वॉच करेगा एंड देखने का कोशिश करेगा कि क्या मार्केट चल रहा है, और जब भी थोड़ा सा पैसे का जुगाड़ हो जाएगा फिर से लौट के आएगा। खैर, आज हम लोग बात कर रहे हैं एक ऐसा ग्रिक्स के बारे में जो कि ऑप्शन सेलर की जान है और ऑप्शंस बायर का परमानेंट दुश्मन है। जी हाँ, आप समझ गए होंगे मैं बात करने जा रहा हूं आज थीटा के बारे में। एंड ऑप्शंस में अगर कोई भी ट्रेडिंग कर रहा है तो थीटा के बारे में अगर ना सोचे तो ट्रेडिंग हो ही नहीं सकती है। और यहाँ पे ही समय की कीमत मालूम चलती है। एक पुराना फिल्मी डायलॉग है कि एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जा रहे हो रमेश बाबू। तो यहाँ पे ऐसा ही है कि एक दिन एक घंटे की कीमत एक ऑप्शन ट्रेडर जानता है, ठीक है, और उसको वह कीमत चुकानी भी पड़ती है जो नहीं जानता है, और जो जानता है वह उस कीमत और उस समय के बदले पैसा भी बनाता है। तो आज बात कर रहे हैं हम लोग थीटा के बारे में और जानेंगे कि यह क्यों इंपॉर्टेंट है आपको जानना जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हैं, और क्यों ऑप्शंस बायर के लिए यह परमानेंट दुश्मन है, ठीक है। तो चलिए इसी पे बात करते हैं। मैं व्हाइट बोर्ड शेयर कर रहा हूं, इसके जरिए हम लोग अभी समझेंगे। तो आप लोग सभी थीटा के बारे में जानते होंगे एंड, uh, इसमें जो ऑप्शंस बाइंग करते हैं ना, उसके लिए दुविधा भरा दिक्कत ये भी होता है कि मैं एग्जांपल के तौर पे अगर बात करूं तो तीन तरह के स्ट्राइक प्राइस होते हैं, ठीक है। तीन तरह के स्ट्राइक प्राइस होते हैं। एक हो गया आईटीएम, एक हो गया एटीएम, एक हो गया ओटीएम। तो अगर बात करें ट्रेडिंग की तो नॉर्मली ज़्यादातर लोग आईटीएम तो बाई करते नहीं है, बाई सेल करते नहीं आईटीएम में, तो इसमें काफ़ी कम पोजीशंस ली जाती है। एटीएम में भी कमती पोजीशन ली जाती है, आईटीएम से ज़्यादा ली जाती है बट कमती ली जाती है। सबसे ज़्यादा जो ट्रेडिंग होती है ना, वॉल्यूम वाइज भी अगर आप देखोगे तो ओटीएम स्ट्राइक प्राइस में ही होती है, ओटीएम स्ट्राइक प्राइस में ही होती है। इसके पीछे का रीजन क्या है? इसके पीछे का रीजन यही है कि इसकी जो प्रीमियम होती है ना, वह काफ़ी कम होती है, लो होती है, ठीक है, काफ़ी कम होती है। तो अगर प्रीमियम कम है तो बायर को पैसे कम देने होंगे। तो लेट से अगर एटीएम का प्रीमियम है 120 और ओटीएम का है 20, तो एक बायर का माइंडसेट को रीड करने का कोशिश करते हैं एंड समझ में आएगा कि क्यों बायर को नुकसान होता है। तो सपोज इसके पास या दो स्ट्राइक प्राइस है, एक एटीएम स्ट्राइक प्राइस है, एक ओटीएम स्ट्राइक प्राइस है। अब इसमें एक का प्रीमियम चल रहा है 120, दूसरे का चल रहा है 20, ठीक है। और अब यहाँ पे ऑप्शन जो बायर है उसको डिसीजन लेना है, क्योंकि वो तो बाइंग ही करेगा, तो कौन सा बाइंग करे, क्या 120 वाली बाइंग करे या 20 वाली बाइंग करे, ठीक है। तो उसके मन में लालच ये आता है कि अगर हम 120 वाले बाई करते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। बट अगर हम ट्वेंटी वाली का तो सिक्स टाइम ज़्यादा हम पोजीशन उठा सकते हैं, सिक्स टाइम ज़्यादा पोजीशन उठा सकते हैं। और सेकेंड थिंग, इनको ये डर रहता है कि वन ट्वेंटी पूरा का पूरा जीरो हो सकता है, ठीक है, तो काफ़ी नुकसान लग जाएगा, वन ट्वेंटी नुकसान हो जा रहा है, ठीक है। और यहाँ तो क्या होगा, ट्वेंटी ही नुकसान होगा, तो कमती है। बट यहाँ पे अगर वो छः गुना ज़्यादा पोजीशन बना रहा है तो वन ट्वेंटी ही लूज कर रहा है, बट ऐसे मन को तसल्ली रहेगा क्योंकि प्राइस तो वहाँ पे ट्वेंटी दिख रहा है तो ट्वेंटी ही लूज करने वाला है। एंड इसके मन में ये लालच होता है कि अगर हम ये ट्वेंटी वाले लेते हैं तो क्या पता ये टू हंड्रेड हो जाए, थ्री हंड्रेड हो जाए, फोर हंड्रेड हो जाए। तो ये एक लालच है, यहाँ ग्रिड काम कर रहा है ऑप्शन बायर का जोर से। एंड यहाँ पे जो डर है वो सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ का है, क्योंकि ट्वेंटी ही जाएगा नीचे। अब जब ओटीएम स्ट्राइक प्राइस से बाई कर रहा है तो इसके माइंड में मैंने बता दिया क्या चल रहा है। माइंड में ही चल रहा है काश ट्वेंटी रुपीज़ वाली प्रीमियम दो सौ, तीन सौ, चार सौ हो जाए। और दूसरा फियर कम लग रहा है, क्यों? क्योंकि ट्वेंटी ही जाने को है, ट्वेंटी ही खोने को है, तो ये चल रहा है। अब होगा क्या कि लेट से अगर निफ्टी है सेवनटीन थाउजेंड, मान लीजिए एग्जांपल में सेवनटीन थाउजेंड, और इसने जो बाई किया है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के स्ट्राइक प्राइस का, इन्होंने लेट से कॉल ऑप्शन बाई किया है जिसका प्रीमियम है ट्वेंटी, और सेवनटीन थाउजेंड जो एटीएम स्ट्राइक प्राइस है इसका प्रीमियम है वन ट्वेंटी। तो इसके बारे में हम बात अभी नहीं कर रहे हैं क्योंकि इसको ज़्यादा लोग बाई नहीं करते हैं। ज़्यादातर जो बायर है वो ओटीएम स्ट्राइक प्राइस को ही बाई करते हैं, कमती प्रीमियम वाली जिसकी ट्वेंटी रुपीज़ ही प्रीमियम हो, ठीक है। अब होता क्या है कि आपको ये फ़ायदा कब देगा, या ऑप्शन बायर को भी मालूम होता है कि जब निफ्टी बढ़ेगी तो फ़ायदा देगा, बट कितना बढ़ेगी यह सोचना पड़ेगा। क्या यहाँ से निफ्टी सिर्फ हंड्रेड पॉइंट बढ़ जाए, सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड हो जाए, तो क्या आपको फ़ायदा होगा? तो क्या आपको फ़ायदा होगा? एक्सपायरी वाइज बोले तो नहीं होगा, क्योंकि यह ओटीएम स्ट्राइक प्राइस है, अल्टीमेट जीरो होना है। बट यस, अगर तुरंत बढ़ जाता है इन that case थोड़ा सा हो सकता है ट्वेंटी वाली जो प्रीमियम है वो हो सकता है कि थर्टी चली जाए, ठीक है। तो यहाँ फ़ायदा आपको हो रहा है, बट आपको ट्वेंटी का थर्टी हो जाए इससे आप संतुष्ट हो क्या नहीं? क्योंकि आप जब आप ऑप्शंस बाइंग किए हैं तो आपको कम से कम तो इसको सौ, डेढ़ सौ, दो सौ का आप आशा लेके चल रहे हो, ठीक है। इससे अगर नीचे आए तो क्या ही फ़ायदा है, तो आप थर्टी जाएगा भी तो भी आप अभी होल्ड करोगे, ठीक है। अब क्या होगा निफ्टी यहाँ पे कुछ समय गुजारेगा, फिर थोड़ा सा बढ़ेगा, लाइक 17,200 चला गया, ठीक है। अब जब थोड़ा सा समय गुजारा और फिर 17,200 गया तो आप देखेंगे 30 का जो प्रीमियम है ना वह 29 चला गया। बोले सर क्या बात बोल रहे हो, 17,100 से 17,200 निफ्टी गया और आप बोल रहे हो कि जब 17,000 17,100 गया था तो प्रीमियम 20 का 30 हो गया था, और आप बोल रहे हो कि 17,100 से 17,200 गया तो प्रीमियम 30 का 29 हो गया, ऐसे कैसे पॉसिबल है? यस, यही तो बता रहा हूं मैं। आज का टॉपिक क्या है, आज का यही है मुद्दा कि टाइम की अहमियत। आप अगर डायरेक्शन में सही हो भी गए बट वह आया देर से, ठीक है, लेट से आपका एक्सपायरी जो है वह 7 दिन बाद है, ठीक है। अब इस 7 दिनों में अगर शुरू का पहला दूसरा दिन में अगर निफ्टी मूव कर गया तब तो आपका प्रीमियम 20 का 30 40 दिखेगा, बट यही अगर बढ़ा बट लास्ट के दिनों में बढ़ा, जी फोर्थ फिफ्थ डे पे जाके बढ़ा, तो आपका अल्टीमेट प्रीमियम गिरता हुआ दिखेगा। ऑल दो निफ्टी बढ़ रहा है बट प्रीमियम गिरता, गिरता हुआ दिखेगा। क्यों? क्योंकि आपने जो बाइंग किया है वह स्टिल काफ़ी दूर है। अभी निफ्टी 17,200 पे आ भी गई है बट 17,500 अभी भी दूर है और समय गुजरता चला जा रहा है, तो इसकी वजह से आपको इसका प्रीमियम गिरता हुआ दिखेगा। तो इवन आप सही भी है डायरेक्शन में, फिर भी आपका जो कॉल ऑप्शन बाई किया आपने ट्वेंटी रुपीज़ का, उसका प्रीमियम गिरता जा रहा है। तो आपको तभी फायदा होगा जब जल्दी 17,500 के ऊपर चला जाए या 17,500 के पास रीच करे, तब जाके आपको फायदा होता हुआ दिखेगा, वरना नुकसान है। तो अगर सिनारियो की बात कर ले तो यहाँ पे अगर मान लीजिए कि 17,000 पे जब निफ्टी है उस समय पे आप 17,500 का कॉल ऑप्शन आप बाय करें ट्वेंटी रुपीज़ का प्रीमियम पे, ठीक है। तो यहाँ से 500 पॉइंट इसको अभी जाना पड़ेगा निफ्टी को ऊपर, 500 पॉइंट्स, ठीक है, तब जाके आपको फायदा होना है, इसके ऊपर जाएगा तो फायदा होना है, और यह भी जल्दी जाना चाहिए, ठीक है। अब कुछ जो गलती ऑप्शन बायर करते हैं जिसकी वजह से नुकसान लगता है, इसके बारे में चलिए बात करते हैं। अब होता क्या है कि मान लीजिए मैं एक एग्जाम्पल के जरिए समझा रहा हूं। सपोज लेट से कि आप यहां पे हो कोलकाता में मान लीजिए, और इधर मुंबई है और इधर दिल्ली है, ठीक है, और यहां पे आप खड़े हो और ये दोनों जो दिल्ली और मुंबई है ना ऑपोजिट डायरेक्शन में है। तो लेट से इसका 500 किलोमीटर रास्ता डिस्टेंस है यहां से और इसका भी 500 किलोमीटर डिस्टेंस पे है, और आप यहां पे खड़े हो।
तो समझने की कोशिश कीजिए क्या होगा और क्यों आप लोग लॉस नहीं बुक करते हैं, समझ में आएगा। तो लेट से हम इसको 17,000 मान के मान के चल रहे हैं कि 17,000 में निफ्टी है जहाँ पे आप खड़े हो और आपने इस 17,500 का कॉल ऑप्शन आपने बाई किया है, ठीक है, और यह है 16,500 मान लीजिए निफ्टी का स्ट्राइक प्राइस। अब अगर इस डायरेक्शन में जा रहा है, अप साइड निफ्टी जा रही है, इन दैट के चांसेस है कि 17,500 तक पहुंच जाएगी, ठीक है, चांसेस है कि यहां तक निफ्टी ट्रेवल करते करते पहुंच जाएगी, ठीक है। और अगर आपको दिखे कि उस दिशा में जा रही है तो आप जरूर पोजीशन को होल्ड कीजिए, चांसेस है कि हो जाएगी। बट बेवकूफ़ी तब हो जाती है लोगों से जब आप देख रहे हो कि निफ्टी आपने बाई किया कॉल ऑप्शन कि ऊपर जाएगा तो हमें फायदा होगा, बट यहां से 100 पॉइंट नीचे चला आया, 16,900 पे चला आया निफ्टी, इसके बावजूद भी आप स्टिल होल्ड कर रहे हो। और ये जाहिर सी बात है जब नीचे गया है निफ्टी और समय भी गुजर रहा है तो उसका प्रीमियम हो हो सकता है कि फिफ्टीन रुपीज़ हो गया होगा या टेन रुपीज़ हो गया होगा, ठीक है, ऐसा हो सकता है। तो ऐसे केस में आप स्टिल होल्ड करते हैं पोजीशंस को कि निफ्टी अब ऊपर जाएगा, हमें फायदा होगा, जिसकी चांसेस अब है ही नहीं, क्योंकि आप अगर इस जगह पे है, आपको जाना है दिल्ली और आप भूल से कोलकाता में है और भूल से आप दिल्ली जाना है बट इधर आप चले आए हो, ट्रेवल करके इधर 100 किलोमीटर चले आए हो, तो आपको दिल्ली जाने के लिए पहले 500 किलोमीटर आपको ट्रेवल करनी थी, बट आपको पहले तो 100 किलोमीटर गए हैं, उसमें समय गया है, फिर आपको 100 किलोमीटर वापस आना पड़ेगा, तब आप कोलकाता फिर से उसी जगह पहुंचोगे जहां से आपको ट्रेवल स्टार्ट करना था, तो 200 किलोमीटर तो आपका जाया गया ना। तो आपकी चांसेस यहाँ पहुंचने की और फिर डिले हो जाएगी। लाइक अगर कोलकाता में थे तो 500 किलोमीटर ट्रेवल करने के लिए 10 घंटे लगते, तो अब तो आप यहाँ पे चले आए, 100 किलोमीटर बैक चले आए हो, तो पहले तो आपको कोलकाता आना पड़ेगा, उसमें जितना समय जाएगा, फिर आपको यहाँ से 10 किलोमीटर टेन आवर्स लगेंगी। तो आपका अगर निफ्टी की चाल के हिसाब से समझे तो 17,000 पे जब आप खड़े थे वहां से 17,500 जाने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा थी, बट अगर 100 पॉइंट निफ्टी यहाँ से गिर गई है तो उस वक्त ही आपकी जो भी पोजीशन चल रही है ना उससे निकल जाना चाहिए आपको, क्योंकि पहले तो उसको 100 पॉइंट रिकवर करना पड़ेगा, फिर वहां से 500 पॉइंट ऊपर जाना पड़ेगा, देन आपको फायदा होगा। इस बीच में समय काफ़ी गुजर जाएगा। तो आपको एटलीस्ट यह जरूर कोशिश करनी चाहिए कि अगर आप ओटीएम स्ट्राइक प्राइस का बाई किए हो कॉल ऑप्शन, जो कि मैं कभी रिकमेंड नहीं करता हूं कि आप बाई करो, नेकेड बाई करो, बट किसी ने कर भी लिया है और नेकेड बाई भी करो तो एटीएम का कर लो, एटीएम का आसपास का स्ट्राइक प्राइस का कर लो, बट आप काफ़ी दूर का ओटीएम का किए हो, जो कि कभी भी रिकमेंड नहीं करना चाहिए किसी को और ना करता हूं मैं, फिर भी आपने बाई कर लिया क्योंकि आपके पास पैसे थे और थोड़ा सा वो खुजली वगैरह हो रहा था हाथ में, तो आपने बाई कर लिया, तो आपने इसको बाई किया। अब ट्वेंटी का टेन हो गया है और आपको पता है कि समय भी गुजर रहा है और निफ्टी ऊपर जाने के बजाय नीचे चली गई है, तो अब कोई भी ज़्यादा चांसेस है ही नहीं कि आपको ये टेन रुपीज़ जो है ना वो कभी आपको फ़ायदे में आएगी। अब वो पता है कि धीरे धीरे जाके जीरो हो जाना है, तो इस टेन रुपीज़ को तो आप बुक कर लो, कम से कम यहाँ से निकल जाओ। ट्वेंटी में आपने बाई किया था, टेन उसका हो गया प्रीमियम, दस रुपये के नुकसान हो रही है, दस रुपया बचना बचाने को अभी बचा लो। बट आप लोग वो नहीं करते हैं, आप लोग यही सोचते हैं कि ठीक है सौ पॉइंट नीचे गया है कोई बात नहीं, ये घूम के सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक आ भी जाएगा, ठीक है। तो इस कारण से उस आशा में आप इसको छोड़ देते हैं एंड अल्टीमेट वो जीरो हो जाता है। एंड यहाँ पे माइंडसेट जो होता है ना ऑप्शंस बायर का, उसको समझने की ज़रूरत है और वो समझ में आएगा, आप लोग कोरिलेट कर पाओगे, क्योंकि मैं भी कभी ऑप्शंस बाइंग करता था एंड मार्केट ने सिखाया, बड़ी सीख, इसके बाद छोड़ दिया। तो वो माइंडसेट क्या होता है इसके बारे में चलिए बात करते हैं। लेट से कि अगर किसी ने ट्वेंटी रुपीज़ का ना कॉल ऑप्शन बाई किया है, ठीक है, तो मान लीजिए ऐसा सिचुएशन हुआ है जहां पे प्रीमियम कंटिन्यू गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, क्यों निफ्टी उसी जगह पे है या तो नीचे चली गई है, तो इस कारण से कॉल ऑप्शन का वैल्यू गिरता जा रहा है। तो सोचिएगा ट्वेंटी का ना एटीन हो गया प्रीमियम गिर के, तो ठीक है दो रुपये का नुकसान अभी लग रहा है, कोई बात नहीं, ठीक है, हम तो ट्वेंटी का बाई किए तो दो सौ करने के लिए टू रुपीज़ का तो लॉस झेलना बनता है, क्योंकि मार्केट्स में आए तो लॉस तो होगा ही, जनरल फिलोसफी। दो रुपया का लॉस लग रहा है और क्या जाता है, अभी ट्वेंटी का तो हमने टू हंड्रेड होते हुए देखा है, तो इतना तो रिस्क लेना बनता है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब इसको होल्ड करता है फिफ्टीन चला गया, तो इस वक्त भी आपका यही रहता है कि ठीक है कोई बात नहीं है, फिफ्टीन है अभी लग रहा है निफ्टी का ऊपर जाने का। अब इसके बाद जब आप लिए थे तो हो सकता है टेक्निकल वगैरह देख के लिए थे कि हाँ निफ्टी ऊपर जाने वाली है, कोई न्यूज वगैरह फॉलो करके आप लिए थे, बट जब आपकी लॉस में पोजीशन चली जाएगी ना तो आप जस्टिफिकेशन आपको मन को तसल्ली देने देने लगेंगे, और अगर उसके बाद आप टेक्निकल देखें ना तो आपको बुलिश होता हुआ दिखेगा निफ्टी। अगर आपने कॉल ऑप्शन बाई किया हुआ ना, उसके बाद अगर आप चार्ट देखो ना तो निफ्टी आपको बुलिश दिखेगा, क्योंकि आपको पोजीशन लगा हुआ है ना वहां पे, तो आपका जो मन का भीतर का आत्मा है वो जागरूक हो जाएगा और उस चार्ट में नेगेटिव होते हुए भी पॉजिटिविटी दिखेगा, ठीक है, तो ऐसा आपको दिखेगा। एंड इसके बाद यह हो जाएगा टेन रुपीज़, आधा हो गया ट्वेंटी का टेन। तो ऐसे समय पे आप थोड़ा सा होल्ड करोगे, थोड़ा सा होगा कि हाँ भाई लॉस अब हो गया है ज़्यादा, तो क्या पता हो जाए दस का बीस। अब यहाँ पे क्या है ना कि जब शुरू में आप लिए थे ना, शुरू में ट्वेंटी का, तो आपका आशा था कि ये 40 हो जाएगा, 60 हो जाएगा, 100 हो जाएगा, इस आशा में आप लिए थे पैसा डबल ट्रिपल करने का आशा। अब जब 18 हो गया, जब 15 हो गया, अब 10 हो गया ना, तो आप तो निकले नहीं। हो सकता है 15 पे आप निकल जाते हैं, बट निकले नहीं। जब 10 हो जाएगा ना तो अब आप मन में बोलोगे ना कि यार ठीक है, अब 15 अगर हो जाता ना फिर से तो पक्का पक्का निकल जाएंगे। 10 रुपीज़ हो चुका है, इतना लॉस हो गया, अब कौन निकलता है। बट इस दफे ना 15 हो गया, अब आप 20 जो आपका बाइंग था उसको भूल गए आप, ठीक है। आप 40 60 100 मन में भी नहीं आ रहा है कि हो सकता है, क्योंकि 10 रुपीज़ पे आ गया प्रीमियम। अब आपके मन में आ रहा होगा कि अब अगर 15 रुपीज़ प्रीमियम हो जाए ना तो पक्का निकल जाएंगे, ठीक है, 5 रुपये का लॉस बुक कर लेंगे। बट शुरू में जब 5 रुपये का लॉस हो रहा था तो नहीं बुक करना था, बट आप जरूर कर लेंगे, ठीक है। आपको भी पता है 15 आने का थोड़ी है। अब ये हो जाएगा सपोज 7 रुपीज़, तो आप मन को तसल्ली दोगे कि ठीक है आप 10 रुपीज़ हो जाएगा ना तो पक्का पक्का बुक कर लेंगे, ठीक है। तो 10 रुपीज़ जब हो रहा था तब बुक कर लेते लॉस, 10 रुपये का 10 रुपया बच जाते। बट अब 7 रुपीज़ हो गया ना तो अब मन को तसल्ली दोगे ठीक है 10 रुपीज़ जब आ जाएगा ना, और अभी भी चार्ट पे आपको बुलिशनेस बायसनेस दिखेगा, आपको लगेगा कि हाँ 7 का 10 हो सकता है, 3 रुपये ही तो बढ़ना है, ठीक है, कौन सी बड़ी बात है, ऑप्शन ही तो है। तो आप वेट करोगे और अल्टीमेट हो जाएगा 5, फिर 3, फिर 2, फिर 0। और जब 5 हो जाएगा ना, जब 5 हो जाएगा ऐसे समय आप बोलोगे कि 15 का नुकसान तो ऑलरेडी हो चुका है, अब 5 क्या बचा लो, 5 को भी बचा सकते हैं ना, 5 भी वैल्यू रखता है, 5 रुपीज़ भी, बट उसको भी आप ब-, बचाओगे नहीं, क्योंकि मन में है कि भाई 5 का 10 15 20 अभी भी हो सकता है, एंड 15 नुकसान कर ही लिए है, 5 को क्या बचाए, ठीक है। तो ऑप्शन बायर का जो मन होता है वो बहुत राजा वाला होता है, ठीक है। वो 5 रुपया 10 रुपया कुछ मानते ही नहीं है, ठीक है। वो सोचते हैं कि भाई ये तो कुछ नहीं है, हम तो ट्रेडिंग करने आए हैं 100 200 500 करने के लिए 10 का, तो 10 का अगर 5 हो जाता है उसको क्या, उस 5 मतलब कुछ नहीं, वो राजा मानुस होता है, इसलिए तो बाइंग करते आता है। तो जो बायर होता है वो मतलब भीतर से बहुत रिच होता है, मन का थोड़ा सा अच्छा होता है। एंड जो सेलर होता है ना वो चिंदी वाला आदमी होता है, उसको 5-10 रुपये ही कमाना है, ठीक है। जो ऑप्शन बायर करता है, बाइंग करता है, उतना ही तो सेलिंग में उसको प्रीमियम मिल रहा है, तो उसको 5 10 20 रुपये ही कमाने होते हैं। तो ये बहुत चिल्लर किस्म का आदमी होता है, 5 10 20 रुपये कमाने के कारण वो लाखों रुपया लगा के रखता है मार्केट में, क्योंकि मार्जिन लगता है सेलिंग करने में। तो इसको इतना ही कमाना है, सेलिंग जब आप कर रहे हो तो 20 10 5 जो बायर का है वही मिलना है। तो इस कारण से जो बायर होता है वो अल्टीमेट दिल का राजा होता है, ये मानना पड़ेगा, भले हम लोग कितना भी क्रिटिसाइज कर ले, बट वो दिल का राजा होता है। और जो सेलर होता है वह अंदर से बहुत खोखला होता है, 5 10 20 रुपये के लिए मरता है। तो ये चीज़ें हैं। अब जब ये चीज़ हो जाएगी ना 5 रुपीज़ 3 रुपीज़ 2 रुपीज़, तो यह छोड़ देगा, फिर उसके बाद ट्रेड को देखेगा भी नहीं, चार्ट को भी नहीं देखेगा, ट्रेड क्लोज, वो देखेगा ठीक है एक्सपायर हो जाएगा, हो जाएगा। ये होता है माइंडसेट।
जब आपका, जब आपने ट्रेड इंटर किया है, बाइंग किया है कॉल ऑप्शन और कंटिन्यू गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, तो इस तरह से आपकी माइंडसेट चेंज होती चली जाती है। कुछ हद तक जब नीचे गिर जाती है तो उस समय आता है कि ठीक है, अब पाँच रुपये का और थोड़ा सा बढ़ जाएगा तो बाई कर ले, लॉस बुक कर लेंगे, थोड़ा सा रिकवर कर जाएगा तो लॉस बुक कर लेंगे। और जब पाँच तीन दो रुपये पा जाता है तो छोड़ ही देते हैं, तो छोड़ो इसको, हटाओ, हो गया कहानी खत्म इसका। अब दूसरा सिनारियो कि लेट से ट्वेंटी रुपीज़ का आपने कॉल ऑप्शन बाई किया था एंड यह चला गया थर्टी रुपीज़, बढ़ा, आपने जो सही आ, सोचा था निफ्टी ऊपर जाएगा, निफ्टी ऊपर गया एंड इसका जो प्रीमियम है ना ये थर्टी रुपीज़ हो गया। ठीक है, कैसे हुआ? सेवनटीन थाउजेंड पे निफ्टी थी, आपने सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाई किया था, ठीक है, तो सेवनटीन थाउजेंड से सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड गया, तो आपका जो प्रीमियम था ट्वेंटी का थर्टी हो गया, तो प्रॉफिट आ रहा है, बुक कर लेना चाहिए, बट ऑप्शन बायर है भाई, दिल का राजा मानुस है, उसको दस बीस रुपये से मतलब नहीं है, इसको तीन सौ का थर्टी का तीन सौ हो जाए तब बाई, तब वो आप प्रॉफिट बुक करेगा, ठीक है, बट कोई बात नहीं, अभी होल्ड करना चाहिए। तो ऐसा वो करता है होल्ड, उसके बाद या फिर तीन सौ जाता है सत्रह हज़ार तीन सौ, इसका ही प्रीमियम सपोज लेट से फिफ्टी चला जाता है। अब इसके बाद निफ्टी बढ़ ही नहीं रहा आगे, यहाँ पे जाके रुक गया और आपका सत्रह हज़ार पाँच सौ कॉल ऑप्शन है, तो यह स्टिल ओटीएम स्ट्राइक प्राइस है, तो अल्टीमेटली क्या होगा, एक्सपायरी बाय जीरो हो जाएगा। और ऐसा बार बार होगा आपके साथ, कभी सत्रह हज़ार दो सौ, कभी तीन सौ, कभी चार सौ जाके वो बढ़ नहीं रहा, उसके बाद अल्टीमेट एक्सपायरी हो जा रहा है। या तीस का प्रीमियम जो है, ट्वेंटी का प्रीमियम कभी कभी सिक्सटी तक चला जा रहा है, एटी तक चला जा रहा है, उसके बाद अल्टीमेट बाद में जाके जीरो हो जा रहा है, आप होल्ड कर रहे हो अगर उसको एक्सपायरी तक, ठीक है, ऐसा हो रहा है। तो जब भी ऐसा होगा ना, जब भी ऐसा होगा ना, तो आपके मन में ये भय आएगा कि लास्ट समय ना बीस का साठ चला गया था, तीन गुना हो चुका था, फिर भी हमने प्रॉफिट बुक नहीं किया इस, और लास्ट में जीरो हो गया, क्या पता इस दफे भी तो ऐसा नहीं हो जाएगा। तो आप क्या करोगे ना, जैसे ट्वेंटी का थर्टी जाएगा ना, फोर्टी जाएगा, प्रॉफिट बुक कर लोगे। तो आप जिस सोच से, जिस मेंटेलिटी से आप बाइंग में आए थे कि बीस का दो सौ तीन सौ होगा तभी हम जाके इसको प्रॉफिट बुक करेंगे, इसके पहले तो कुछ नहीं। तो ये जो बार बार आपका थर्टी फिफ्टी सेवेंटी एट्टी जाके जीरो हो जा रहा है ना, वो भय आपको प्रॉफिट बुक करने में मजबूर कर देगी, ठीक है। तो आप क्या करोगे कि दस बार में अगर ऐसा हुआ है ना, दस दफे में अगर नाइन टाइम्स ऐसा हुआ है कि आप कॉल बाय किए हो, ऊपर गया भी है, ट्वेंटी का थर्टी सिक्सटी हुआ भी है, उसके बाद अल्टीमेट जीरो हो गया है, तो आप क्या करोगे, जैसे ही ट्वेंटी का थर्टी फोर्टी होगा ना, आप बुक कर लोगे, मतलब दस बीस रुपये ही आप बुक कर पाओगे, ठीक है। और एक दफे क्या होगा ना, एक दफे क्या होगा दस बार में नौ बार तो आपका जीरो हो रहा है। एक दफे क्या होगा, ट्वेंटी का प्रीमियम ना आप फोर्टी या सिक्सटी पर निकल जाओगे, आप फोर्टी या सिक्सटी पर प्रॉफिट बुक करके निकल जाओगे, ठीक है। और ये अल्टीमेट चला जाएगा दो सौ तीन सौ पॉइंट। ट्वेंटी का प्रीमियम काफ़ी निफ्टी ऊपर टान देगा तो टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड इसका प्रीमियम चला जाएगा। उसके बाद आपको जो दिल में आएगा ना कि यार मैं सही था, यह ऑप्शन सेलर वालों ने वीडियो बना बना के, ऑप्शन बायर वालों ने वीडियो बना बना के मुझे भयभीत कर दिया, मैं सही था। अगर दस बार में भी नुकसान करता ना तो बीस बीस करके मेरे कितना जाता, दो सौ, और एक दफे ही मैं छोड़ देता तो तीन सौ चला जाता, ठीक है ना। अब मैं कसम खा लिया हूं, अब कुछ नहीं करूंगा, अब मैं कसम खा लिया हूं कि ट्वेंटी का या जीरो हो जाए या सिक्सटी चला जाए, मैं इसको रखूंगा, लास्ट तक रखूंगा, इसको काटूंगा ही नहीं सौदा को, ठीक है। और ऐसे दोस्त में आके फिर डिसीजन लोगे और दो सौ का, बीस का दो सौ होगा कभी कभार, ठीक है, सदियों में, बट अल्टीमेट आप ट्वेंटी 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 करके ऐसे नुकसान करते जाओगे, करते जाओगे, करते जाओगे, करते जाओगे, ऐसे करके, ठीक है। और यह जो नुकसान होगा ना, यह कभी-कभी जो दो सौ आने वाली थी ना, इसको भी होने नहीं देगी, ठीक है। आप वही सिक्सटी सेवेंटी पर लास्ट में जाके प्रॉफिट बुक करोगे तो अल्टीमेट आप कभी भी प्लस में हो ही नहीं पाएंगे। कभी-कभी अगर आप सोए हुए हो और नेक्स्ट डे मार्केट काफ़ी गैप अप ओपन हो गया तो अचानक प्रॉफिट ज़्यादा हो जाएगा, वो अलग बात है, बट आप खुद उस चीज़ को होने नहीं दोगे। एंड यही कारण है कि ऑप्शंस बायर को कभी पैसा नहीं बनता है, वो कभी भी प्रॉफिटेबल नहीं होता है। दूसरा, ट्वेंटी ट्वेंटी करके नुकसान लग रहा है, ठीक है, और जैसे मैंने बताया कि ऑप्शंस बायर जो है वो काफ़ी दिलदार है, ठीक है, राजा मानुस है। अब ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी नुकसान हो रहा है ना, इसको जो ऑप्शंस बायर है ना, ऑप्शंस जो बायर है, इसको ये बोलते हैं लिमिटेड लॉस। इसको क्या बोलते हैं? Limited loss. कितना हो रहा है? ट्वेंटी ही तो नुकसान हो रहा है, ट्वेंटी ही तो नुकसान हो रहा है, इससे ज़्यादा तो नहीं है। हमको पहले दिन पता है कि इससे ज़्यादा नुकसान नहीं हो सकता है। लिमिटेड लॉस मतलब अगर आपके अकाउंट में ट्वेंटी रुपीस है और ट्वेंटी का ट्वेंटी पूरा का पूरा साफ हो गया, जीरो हो गया, ठीक है, मतलब हम लोग देखें तो हंड्रेड परसेंट का नुकसान, हंड्रेड परसेंट लॉस, इसको हम लोग बोलते हैं ऑप्शन बायर। मैंने बोला दिलदार आदमी है, इसको लोग बोलते हैं लिमिटेड लॉस। मतलब अगर बैंक खाली हो गया बट आपके लिए वो लिमिटेड लॉस है, तो ऑप्शन बायर समझिए कितना दिल का अमीर है कि उसका पूरा पैसा साफ हो गया फिर भी वो बोलता है लिमिटेड लॉस है। तो उसके लिए अनलिमिटेड लॉस क्या होता है I don't know. तो यह मैंने कुछ कंसेप्ट बताया कि क्यों ऑप्शंस बायर को लॉस होता है और उसका क्या माइंडसेट चलता है उसके पीछे, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं आप सभी को समझनी पड़ेगी कि ऑप्शंस बाइंग में पैसा बनाना काफ़ी डिफिकल्ट है और कभी अगर बन भी जाए ना तो वह आप ज़्यादा प्रॉफिट होने नहीं देंगे, उसके पहले ही आप बुक कर लोगे, क्योंकि अल्टीमेट आपका प्रॉफिट पे जाके एक्सपायरी तक होल्ड करने से पोजीशंस लॉस में चली गई है काफ़ी समय। इस कारण एक दफ़े जब ज़्यादा प्रॉफिट आपको होता हुआ हो सकता है कि उस वीक में ज़्यादा हो सकता था, बट आप पहले ही प्रॉफिट बुक कर लेंगे एंड फिर जब वो प्रीमियम काफ़ी ऊपर चली जाएगी तो आप पछताओगे और नेक्स्ट टाइम फिर होल्ड करने का गलती करोगे एंड इस दफ़े फिर से वो जीरो हो जाएगा। तो यह गेम चलती रहती है एंड अल्टीमेट जो विनर है वो ऑप्शन सेलर ही होता है। एंड अल्टीमेट आप एक साल ऐसा बाइंग करके काम करो, आप देखोगे कि साल के एंड में आप माइनस में ही हो। तो इस कारण से नेकेड बाइंग कतई नहीं करनी चाहिए और वो भी ओटीएम स्ट्राइक प्राइस में अगर कोई बाइंग करके काम करता है तो भाई आपको नमस्कार है, आप आ, आ, ऐसा ना करें। एंड ऐसा अगर आप कंटिन्यू करते हैं तो अल्टीमेट आप लूजर ही रहेंगे। तो इस कारण से मार्केट में सोच समझ के और उसके पीछे का माइंडसेट समझिए कि क्यों ओटीएम स्ट्राइक प्राइस में बाइंग करके पैसा नहीं बनाया जा सकता है। तो इस चीज़ को आप लोग समझिएगा।